प्यारे बच्चों, Naveen Dahiya यूट्यूब चैनल पे मैं आप सभी का स्वागत करती हूँ। और आज मैं आपको पढ़ाऊँगी हिंदी की पेडागोजी। तो यहाँ हम बात कर लेते हैं। पहला हमारा प्रश्न है, मातृभाषा शिक्षण का अर्थ, स्वरूप, महत्व, उद्देश्य और उसके सामान्य सिद्धांत। तो ये जो हमारा प्रश्न है, इसके पांच भागों में बटा हुआ है ये। तो सबसे पहले हम यहाँ पे बात करेंगे मातृभाषा शिक्षण का अर्थ क्या होता है। अब आप सभी समझ गए होंगे कि मातृभाषा हम किसे कहते हैं। ए, मतलब जो मदर टंग होती है, माँ की भाषा, आप सबको पता ही है। तो जिस भाषा में माता तथा परिवार के अन्य सदस्य बच्चे से बातचीत करते हैं, बच्चा उसी भाषा का अनुकरण करके धीरे धीरे उसे सीखता है, उसे ही हम मातृभाषा कहते हैं। अब जैसे मतलब सबसे पहले बच्चा माँ से इंटरेक्शन करता है, तो माँ जो भाषा बोलती है, मतलब माँ के अलावा घर में और भी जो परिवार सदस्य होता है, आस पड़ोस, उसका जो सामाजिक परिवेश होता है, वहाँ जो भाषा बोली जाती है ना, तो वही भाषा बच्चे की मातृ मातृभाषा होती है। परंतु यह मातृभाषा की संकुचित अर्थ है, क्योंकि यदि एक पंजाबी परिवार यदि गुजरात में रहता है तो उस बच्चे की मातृभाषा गुजराती होगी, ना कि पंजाबी, क्योंकि बच्चा रहता तो गुजरात में है, तो उसका आस पड़ोस सामाजिक वातावरण भी गुजरात का होगा। गुजराती बच्चे तो उससे गुजराती में ही बात करेंगे, तो उस बच्चे की मातृभाषा गुजराती होगी, क्योंकि भाषा पैतृक संपत्ति ना होकर अर्जित संपत्ति है, प्रयासों से सीखी जाती है भाषा। अब मैं आपको समझा देती हूँ इसको अच्छे से। मतलब भाषा जो है ना, वो वंशानुक्रम नहीं होती, पैतृक नहीं होती, वो अर्जित होती है, मतलब स्वाभाविक रूप से बच्चा प्रयासों से सीखता है। अब जैसे मतलब वैसे आपको समझ आ गया होगा, बट जैसे अब कोई परिवार है वो अमेरिका में रहने लग गया, इंडिया का कोई परिवार अमेरिका में जाके रहने लग गया, तो जो यहाँ मम्मी पापा यहाँ से गए हैं बच्चे के, वो तो हिंदी बोलेंगे, बच्चा स्टार्टिंग में हिंदी के शब्द सीखे भी गा, लेकिन जो उसका आस पड़ोस का माहौल है, सामाजिक वातावरण है, वो तो अमेरिका का है ना, तो वहाँ बच्चा इंग्लिश सीखेगा, तो बच्चे की मातृभाषा इंग्लिश मानी जाएगी, भले ही वो माँ से उसने सबसे पहले हिंदी के वर्ड सीखे हैं, लेकिन उसकी मातृभाषा इंग्लिश ही होगी। और वो बच्चा है ना, चाहे वो उसको कितनी हिंदी सिखा ले, वो जितना अच्छे से मतलब अपने विचारों का आदान प्रदान जितने अच्छे से वो इंग्लिश में कर पाएगा ना, हिंदी में कभी नहीं कर पाएगा। जबकि उसके मम्मी पापा तो हिंदी बोलते थे, उनको तो हिंदी अच्छे से आती है, और बच्चा इंग्लिश बोल रहा है, तो इसीलिए तो अर्जित संपत्ति है भाषा।
अगर वंशानुक्रम होती तो फिर वो बच्चा भी तो हिंदी में अच्छे से बोल पाता ना। तो आई थिंक आप समझ गए होंगे। अब आगे चलते हैं, मातृभाषा शिक्षण का स्वरूप तो देख लेते हैं। गांधी जी के अनुसार मनुष्य के विकास के लिए मातृभाषा उतनी ही आवश्यक है जितना कि बच्चे के शारीरिक विकास के लिए माता का दूध। बच्चा सबसे पहले अपनी माँ से पढ़ता है, इसलिए उसके ऊपर मातृभाषा के अलावा दूसरी भाषा लादना मैं मातृभाषा के विरुद्ध पाप समझता हूँ। मतलब गांधी जी क्या कह रहे हैं कि जो मातृभाषा है ना, शुरुआत में शिक्षा हमें मातृभाषा में ही देनी चाहिए बच्चे को, क्योंकि अगर हम शुरुआत में बच्चा जब स्कूल में जाता है तो उसको अन्य भाषाएँ तो आती नहीं, केवल जो उसके घर में बोली जाती है वही भाषा आती है, और वो भी उसको सिर्फ बोलनी ही आती है, लिखनी पढ़नी थोड़ी ना आती है। तो अगर हम दूसरी भाषा में शुरुआत में ही उसकी पढ़ाई करवाएँगे तो बच्चा अच्छे से नहीं सीख सकता है। मातृभाषा शिक्षण विद्यार्थी को सुनने, बोलने, पढ़ने, लिखने के कौशल में पारंगत बनाने में सहायक है। इसके माध्यम से बच्चा अपनी भाषा के शुद्ध रूप व मानक रूप का प्रयोग करना सीखता है। नंबर तीन, मातृभाषा में विद्यार्थियों को न केवल मातृभाषा का ज्ञान दिया जाता है बल्कि आवश्यकता के अनुसार अन्य विषयों का भी ज्ञान दिया जाता है, जैसे गणित, सामाजिक विज्ञान आदि। मतलब जब मातृभाषा में शिक्षण अच्छे से होगा तभी बच्चा दूसरे विषयों पे अच्छी पकड़ कर पाता है। मातृभाषा शिक्षण से छात्रों में सृजनात्मक का जन्म होता है, सृजनात्मकता होती है, मतलब न, कुछ नया करना, बच्चे के मन में मतलब नए नए विचार आते हैं। अब अच्छे से भाषा पर पकड़ होती है तभी अच्छे से विचार सोच पाता है। तो विचार और भाषा का आपस में अटूट संबंध होता है। इसके माध्यम से इसके माध्यम से छात्र को दूसरी भाषाओं का ज्ञान प्राप्त करने में आसानी होती है, क्योंकि भाषा एक दूसरे से जुड़ी होती है। जैसे मातृभाषा के बाद छात्र अंग्रेजी सीखता है, फिर संस्कृत भी सीख सकता है। मतलब मतलब मातृभाषा में शिक्षण होता है पहले उसका, फिर वो दूसरी, फिर इंग्लिश सिखाते हैं, फिर ऐसे ही संस्कृत सिखाते हैं। अगर स्टार्टिंग में ही हम इंग्लिश पढ़ाने लग जाएँगे, जबकि मातृभाषा बच्चे की हिंदी है, और फिर इंग्लिश में उस उसकी पढ़ाई करवाने लग जाएँगे या संस्कृत में, तो बच्चा नहीं सीख पाएगा ना। तो भाषाएँ एक दूसरे से जुड़ी होती हैं। आपको पता है जैसे संस्कृत है सभी भाषाओं की जननी है, तो भाषा एक दूसरे से जुड़ी होती है। अब कर लेते हैं मातृभाषा, अब बात कर लेते हैं मातृभाषा के महत्व की। तो ज्ञान अर्जन का सरलतम साधन होता है। जब बच्चा स्कूल जाता है तो उसका ज्ञान अत्यंत सीमित होता है। वह अपनी मातृभाषा के शब्दों का प्रयोग करने में तो सक्षम होता है, पर उन्हें लिखने बोलने में असमर्थ होता है। तो हम यदि उसे मातृभाषा में शिक्षण देंगे तो वह आसानी से ग्रहण करेगा। अगर दूसरी भाषा में देंगे तो बच्चे को कठिनाई होगी, क्योंकि उसके तो वो शब्दों को बोलना भी नहीं जानता ना।
तो जब बच्चा स्कूल में पहली बार जाता है तो जो उसकी मातृभाषा होती है, घर में जो बोलता है तो वो उसको बोलना तो आता है लेकिन पढ़ना तो नहीं आता ना, और ना ही उसको वो मतलब लिखना आता, वो तो स्कूल में ही सीखता है ना वो। तो इसलिए शुरुआत मातृभाषा से ही होनी चाहिए, ना कि दूसरी भाषा से। नंबर दो, विचार विनिमय का प्रमुख साधन। जिस स्वाभाविकता एवं सहजता से हम बच, हम अपने विचारों का आदान प्रदान मातृभाषा में कर पाते हैं, उतना अन्य भाषा में नहीं कर पाते। विचार और भाषा का अटूट संबंध है, क्योंकि अब आपको पता होगा कि जो हमारी मातृभाषा होती है उसमें हम अच्छे से एक दूसरे से अपने विचार आदान प्रदान कर सकते हैं। अब जैसे भले ही हमें इंग्लिश अच्छे से आती हो, लेकिन हमारे सामने वाले को इंग्लिश ना आती हो तो हम क्या फ़ायदा, फिर हम अच्छे से अपने विचारों को आदान प्रदान नहीं कर पाएँगे, या फिर सामने वाले को इंग्लिश आती है लेकिन हमें नहीं आ रही। तो जो मातृभाषा होती है ना, वो विचार आदान प्रदान करने का सबसे आसान माध्यम होता है। नंबर तीन, स्कूली जीवन की आधारशीलता शीला। तो जिस भाषा को बच्चा अपने परिवार में ग्रहण करता है, अगर उसी भाषा में स्कूली शिक्षा दी जाए तो बच्चा आसानी से ग्रहण कर लेता है। I think ये बात मैंने आपको पहले भी कई बार बता चुकी हूँ। नंबर चार, मानसिक एवं बौद्धिक विकास में सहायक। ज्ञानवृद्धि से बुद्धि विकसित होती है और बुद्धि विकास से मानसिक विकास प्रभावित होता है। भाषा पर जितनी ज़्यादा पकड़ होगी उसकी विचार शक्ति, तर्क शक्ति भी उतनी ही अधिक विकसित होगी। मतलब भाषा पर अच्छे से पकड़ है तभी तो उसके मन में नए नए विचार आएँगे ना। अब बच्चे को भाषा बोलना ही अच्छे नहीं जानता तो विचार कहाँ से आएँगे, तो उसका बौद्धिक विकास भी होगा, तर्क शक्ति <clears throat> विकसित होगी। तर्क करना मतलब तर्क शक्ति होती है, जैसे तर्क वितर्क करना, जैसे क्वेश्चन होते हैं बच्चे के सबके अपने अलग अलग राइट्स होते हैं, तो ऐसे। नंबर पाँच, शारीरिक विकास में सहायक। मातृभाषा मातृभाषा में आसानी से की गई विचार विचाराभिव्यक्ति बालक के चित्त को प्रसन्नता प्रदान करती है। चित्त प्रसन्न तो शरीर स्वस्थ, मस्तिष्क स्वस्थ रहने पर शरीर भी स्वस्थ रहता है, यह सत्य है। अब ये तो है ही कि अगर हमारा मन प्रसन्न है तो शरीर भी स्वस्थ रहता है, अगर शरीर स्वस्थ है तो मन प्रसन्न रहता है। तो नंबर छः, सांस्कृतिक विकास में सहायक। मातृभाषा के साहित्य का अध्ययन कर बच्चे देश की परंपराओं, आदर्शों, रहन सहन, अपने पूर्वजों के विचारों, भाव, रीति रिवाजों से आसानी से परिचित होते हैं। मतलब मातृभाषा में जैसे मतलब मातृभाषा मातृभाषा में ही अगर बच्चा जैसे छोटे बच्चे होते हैं, छोटी छोटी कहानियों की जो बुक होती है, किताबें होती हैं, उनको अगर बच्चा अपनी मातृभाषा में पढ़ता है तो उसका ज्ञान जो है बढ़ता है।
नंबर सात है सामाजिक विकास में सहायक। मातृभाषा में विचारों का आदान प्रदान करके ही बालक समाज में अपनी, समाज में आपसी संबंध स्थापित करता है। क्योंकि जो भाषा उसके चारों तरफ बोली जा रही है उसी में अगर वो बोलेगा तभी तो विचारों को आदान प्रदान अच्छे से कर पाएगा ना। नंबर आठ, चारि, चारित्रिक एवं नैतिक विकास। तो मातृभाषा में व्यक्त किए गए नाटकों, फिल्मों आदि को देखकर बच्चे बच्चे में अच्छे नैतिक एवं चारित्रिक गुणों का विकास होता है। मतलब मातृभाषा बच्चा अच्छे से बोलना जाता है, बोलना जा, जानता है। अगर उसी भाषा में हम बच्चे को नाटक, फिल्म आदि दिखाएंगे, उसी भाषा की अगर बुक पढ़ाएंगे तो जाहिर सी बात है बच्चे में नैतिक और चारित्रिक गुणों का विकास होगा। नंबर नौ है व्यवहारिक जीवन में सहायक। व्यवहारिक जीवन में सफल होने के लिए ज़रूरी है कि बच्चे को अपने से बड़ों, छोटों एवं बराबर वालों से बातचीत करनी आती हो और वह यह कार्य जितनी कुशलता से मातृभाषा में हो सकता है उतनी कुशलता से दूसरी भाषा में नहीं हो सकता। तो मातृभाषा में जब हम अपने छोटे बड़ों बराबर वाले आस पड़ोस के बच्चों या जिससे भी मतलब बातचीत करते हैं तो अच्छे से कर पाते हैं, क्योंकि हमारे आस पड़ोस में वही भाषा बोलते हैं जो हम बोल रहे हैं। अब अलग भाषा में बोल रहे हैं, वो अलग भाषा में बोल रहे हैं, तो विचारों का आदान प्रदान अच्छे से नहीं होगा ना। तो नंबर दस है भावात्मक विकास में सहायक। महात्मा गांधी ने कहा था, मनुष्य के मानसिक विकास में मातृभाषा उतनी ही ज़रूरी है जितना माँ का दूध। माँ दूध पिलाते समय बच-, बच्चे को लोरियाँ सुनाती है और इस माध्यम से बच्चा मातृभाषा को ग्रहण करता है और पहले तोतली बोली बोलकर और फिर साफ। मतलब जैसे जो बच्चा होता है तो शुरू में माँ लोरियाँ गाती है, बच्चे को कुछ कुछ मतलब वो जो भी बोलती है तो बच्चा जब सीखता है तो शुरू में तो छोटा बच्चा तोतला ही बोलता है ना, तो बाद में तो साफ ही बोलता है। तो जैसे परिवार के सदस्य जब वो छोटे बच्चे की आवाज़ कितनी प्यारी होती है, बोलता है तो हंसते हैं परिवार के सदस्य, खुश होते हैं। तो ऐसे मतलब भावात्मक विकास होता है बच्चे का, भाव से तो जुड़े ही होते हैं ना, माँ और बच्चा आपस में परिवार के भाव से ही जुड़े होते हैं। तो अंत में कह सकते हैं कि मातृभाषा बच्चे के सर्वांगीण विकास में सहायक है, क्योंकि मातृभाषा में शिक्षण होगा तभी बच्चे का सर्वांगीण विकास हो सकता है, अदरवाइज़ नहीं। बट आजकल के स्कूलों में ऐसा नहीं होता है, स्टार्टिंग से ही बच्चे को, बच्चे के ऊपर इंग्लिश को लाद दिया जाता है। तो I think आप सभी को समझ आया होगा, और अगर फिर भी कुछ रह गया हो तो आप प्लीज़ कमेंट में बता देना, मैं समझा दूँगी।